नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, नौ के नौ ग्रह, दो छाया ग्रह और सात भौतिक ग्रह हमारी कुंडली के किसी न किसी भाव से गोचर करते ही रहते हैं। ये गोचर की अवधि अलग-अलग समय की होती है। कोई एक महीने का गोचर करता है, कोई एक साल का गोचर करता है, कोई अठारह महीने का गोचर करता है, तो कोई ढाई साल का गोचर करता है। बृहस्पति, राहु, केतु और शनि, ये चार ऐसे ग्रह हैं जो लंबे समय के लिए किसी भाव में गोचर करते हैं। बाकी सभी ग्रह मंगल डेढ़ महीने, सूर्य, बुध और शुक्र ये लगभग एक एक महीने और चंद्रमा सवा दो दिन हमारी कुंडली के एक भाव पर रहते हैं। अब दोस्तों, ऐसा कौन सा सूत्र गोचर के अनुसार ज्योतिष में बताया गया है कि हमारी चाहे किसी भी लग्न की कुंडली हो, सातों के सातों भौतिक ग्रहों में से यदि हमारी कुंडली में लग्न के अनुसार एक निश्चित ग्रह यदि हमारी कुंडली के नवम भाव से गोचर करता है, चाहे वो गोचर सवा दो दिन का हो, चाहे वो गोचर एक महीने का हो, चाहे वो गोचर अठारह महीने का हो, एक साल का हो या ढाई साल का हो, उस गोचर काल के दौरान बहुत बड़ी मात्रा में ये संभावना होती है कि जातक को अच्छे आर्थिक लाभ मिलते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रत्येक लग्न के अनुसार वो कौन सा ग्रह है जो गोचर के दौरान कुंडली के नवम भाव में आता है तो जातक को विशेष लाभ देता है, आर्थिक लाभ देता है। बात करते हैं यदि मेष लग्न में, तो मेष लग्न में जब भी शनि ग्रह कुंडली के नवम भाव में गोचर करते हैं तो ये जातक को विशेष आर्थिक लाभ देते हुए देखे जाते हैं। वृष लग्न यदि हो तो जातक की कुंडली के नवम भाव में देवगुरु बृहस्पति का गोचर शानदार आर्थिक रिजल्ट देने वाला होता है। मिथुन लग्न में जो डेढ़ महीने का गोचर करते हैं मंगल कुंडली के नवम भाव में, ये जातक को आर्थिक तौर पर समृद्धि देने का काम करता है। कर्क लग्न में नवम भाव में शुक्र का गोचर, सिंह लग्न में नवम भाव में बुध का गोचर, कन्या लग्न में नवम भाव में चंद्रमा का गोचर, तुला लग्न में नवम भाव में सूर्य का गोचर, वृश्चिक लग्न में नवम भाव में बुध का गोचर, धनु लग्न में नवम भाव में शुक्र का गोचर, मकर लग्न में नवम भाव में मंगल का गोचर और कुंभ लग्न में नवम भाव में गुरु का गोचर और अंतिम मीन लग्न में नवम भाव में शनि का गोचर। प्रत्येक लग्न के अनुसार ये वो ग्रह हैं, ये जब भी गोचर करते हैं, जातक को विशेष आर्थिक लाभ देते हैं। ऐसा क्यों है? दोस्तों, ऐसा इसलिए है कि ये सभी ग्रह उसी लग्न के अनुसार ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं, लाभ स्थान के स्वामी होते हैं। जैसे मेष लग्न में ग्यारहवें भाव में कुंभ राशि होती है, यदि कुंभ राशि के स्वामी शनि गोचर में नवम भाव में धनु राशि में आ जाते हैं तो ये जातक को वो ढाई साल का जो समय होता है, विशेष जातकों को आर्थिक लाभ देने वाला होता है मेष लग्न वालों को। ये एक अलग बात है कि कुंडली की अन्य स्थितियों के अनुसार शनि के कष्टकारी परिणाम भी साथ चलते रहें, लेकिन आर्थिक तौर पर जातक का हाथ नहीं रुकता। यह सूत्र है कि ग्यारहवें भाव का स्वामी जब भी गोचर में अपने से ग्यारहवें भाव अर्थात नवम भाव में आ जाता है तो जातक को लाभ स्थान का मालिक विशेष लाभ प्रदान करने का काम करता है। अब दोस्तों, कुछ मित्र ऐसे भी हो सकते हैं जिनके लिए ये गोचर लाभ देने वाला ना रहा हो। अब समझ लेते हैं कि कौन से वो लोग हैं जिनकी कुंडली में ये गोचर कुछ खास लाभ देने वाला नहीं रहता। दोस्तों, जिन भी जातकों की, चाहे आपका मेष लग्न है, वृष लग्न है, मिथुन लग्न है या कोई भी लग्न है, अगर आपकी जन्म कुंडली के अंदर, लग्न कुंडली के अंदर ग्यारहवें भाव का स्वामी अगर कुंडली में छठे भाव में बैठा है, अर्थात अपने भाव से आठवां बैठा है, तो ऐसे जातकों को कुंडली में दरिद्र योग बना होने के कारण गोचर का भी कोई खास विशेष लाभ देखने को नहीं मिल पाता। हालाँकि ऐसा नहीं है कि यदि ग्यारहवें भाव का स्वामी कुंडली के आठवें भाव में बैठा होगा और गोचर में वो जब माफ कीजिएगा दोस्तों, ग्यारहवें भाव का स्वामी यदि कुंडली के छठे भाव में अर्थात अपने स्थान से आठवां बैठा होगा और गोचर में जब वो कुंडली के नवम भाव में आएगा तो जातक को बिल्कुल लाभ नहीं देगा, ऐसा नहीं होता। लाभ का प्रतिशत बहुत हद तक कम हो जाता है। और जिनकी कुंडलियों में लाभ स्थान इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड कुंडली के केंद्र त्रिकोण के किसी भी भाव में बैठा है या धन स्थान में बैठा है, कुंडली के तीसरे स्थान में बैठा है या कुंडली के आठवें स्थान में बैठा है तो भी यदि लाभ स्थान का लॉर्ड गोचर में यदि नवम भाव में आता है तो जातक को शानदार परिणाम देने का काम करता है। कुंडली के छठे भाव में दोनों सूत्र लागू हो जाते हैं। एक तो लग्न के अनुसार कुंडली का छठा भाव परेशानियों का कारक है और इलेवेंथ हाउस से भी छठा भाव आठवां पड़ता है। इसलिए यदि लाभ स्थान का स्वामी कुंडली के छठे भाव में होता है तो ये जातक की परेशानियों को उस हद तक बढ़ा देता है कि जातक आर्थिक रूप से त्रस्त रहता है। और इलेवेंथ लॉर्ड यदि कुंडली के छठे भाव में मौजूद है और जब वो गोचर में नवम भाव में आता है तो निश्चित तौर से उसको राहत तो मिलती है, लेकिन उस स्तर तक नहीं मिलती जितनी अन्य लोगों को मिलती है जिनकी कुंडली के अन्य भावों में इलेवेंथ लॉर्ड बैठा हुआ है। दोस्तों, ये सूत्र 95 परसेंट लोगों की कुंडली में पास है। तो दोस्तों, यदि गोचर से जुड़ा ये सूत्र आपको अच्छा लगा हो तो ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।